आज हम लोग क्लास 11 का पार्ट तिकुण मितिय फलन की प्रश्ण आवली 3.1 का इंट्रोड़क्शन पढ़ेंगे तो इसके लिए हम सबसे पहले जो क्लास 10 में पार्ट 8 और 9 में हमने पढ़ा है तिकुण मिति उसके बारे में पहले फुड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं जिससे हमको ये पार्ट का इंट्रोड़क्शन समझने में समस्या नहीं होगी तो देखे क्लास 10 में हमने क्लास 10 में चैप्टर 8 और 9 पढ़ा था ठीक ना 8 और 9 में पढ़ा था तो सबसे पहले इसमें हमने देखते हैं क्या है तो देखे इसके अंतरगत क्या था कि एक सम कोर्ट त्रिभूज लिए थे सम कोर्ट त्रिभूज जिसका एक डिग्री एक कोर्ण 90 डिग्री होता है और ये थीटा अगर हम लिए हैं इसको इसको थीटा ले लिए हैं और हम इसका नाम कर लेते हैं A, B, C तो हमको इसमें देखे भुजाओं का अगर अनुपात लेते थे तो हमको इस निवन कोर्ण का मान ग्यात होता था तो ये हम कह सकते हैं कि हम एक निवन कोर्ण और भुजाओं के अनुपात का संबंध हम देखते थे अभी तक ठिक ना उसी को हम तिकोर्ण में तिये अनुप भुजा को कन बोलते हैं यदि हम इसको आधार ले लें तो ये लंब हो जाएगा इसको अगर हम यहां भी लंब लिख सकते हैं तो ये लंब लेंगे तो ये आधार हो जाएगा ठीना तो इस थीटा अगर हमने ले रहे हैं तो इसके सामने वाली भुजा को लंब बोलते हैं तो इस प्रकार देखे अगर हम sin theta ले लें तो sin theta क्या होता है तो यह होता है लंब बटे कण लंब बटे कण हो गया तो लंब कितना है BC बटे AC ठी ना तो यह sin का हुआ अब देखे हमको मालूम है sin का वित्करम कौसिक होता है तो इसको भी यहीं लिख लेते हैं यह हो जाएगा लंब बटे आधार यह हो जाएगा लंब बटे आधार तो लंब इसमें क्या है BC और आधार AB हो गया ठिना तो अब देखें इनका वित्करम देख लेते हैं जैसा हमें मालूम है साइन का वित्करम कौसेक होता है तो इस पकार हम कौसेक लिश सकते हैं कौसेक थीटा बराबर लंब बटे करन है तो यह हो जाएगा करन बटे लंब हो जाएगा तो इसमें हो जाएगा AC बटे BC फिर कौस का वित्करम सेक थीटा होता है तो शेक में हो जाएगा कन बटे, आधार कन है, इसमें A, C और आधार हो गया, A, B तो इसी प्रकार, लास्ट में एक 10 का कॉट होता है, तो कॉट लिख लेंगे तो जाएगा, आधार बटे लंब आधार कितना है, इसमें A, B बटे, लंब कितना है B C ठीक ना तो यह क्या था एक न्यून कोंड तुरि भूज थीता है इसमें न्यून कोंडührt थीता तीनों कोंड हैं वो न्यून कोंड होंगे क्योंकि एक कोंड Yoga 90 dg है तो बाखी तीनों कोंडो का योगफल 180 होता है जिसमें से एक कोण तो 90 डिग्री हो गया, तो बाकी दो कोण तो 90 डिग्री से कोई विमान जादा हो ही नहीं सकता, दोनों ही निवनकोण होंगे, क्योंकि इन दोनों का योगफल ही 90 बचेगा, ठीक न, तो इसलिए थीटा ये निवनकोण है, तो इससे हमको ये प्राप्त होत और निवनकोण की बीच में संबंध हमको मिलता है, इसे ही त्रिकोण मिती अनुपात कहते हैं, अब देखिए इसके बाद हमने पढ़ा था, कुछ सर्वसमिकाएं पढ़ा था, हाँ ना इसको बोलते हैं त्रिकोण मिती, सर्वसमिकाएं, सर्वसमिकाएं, तो इसमें तीन सर्वसमिकाएं थी, तो इसको भी देखते हैं, देखें, पहला था, साइन स्कॉाइर, ए अगर लेंगे तो ए, और अगर यहाँ पर थीटा लिखेंगे, तो थीटा लिख लेंगे, ठीक ना, प्लस, कॉस स्कॉाइर, थीटा, बराबर एक, यहाँ पर जो भी हम कॉण रखेंगे, दोनों सेम एक ही होना जाए, थीटा है, तो यहाँ भी थीटा है, यहाँ अगर ए चाहे तो ए लिख सकते हैं, तो यहाँ भी ए लिखना होगा, फिर यहाँ पर दूसरा है, वन प्लस टेन स्कॉाइर थीटा बराबर सेक स्कॉाइर थी ना, तो पूरा कॉण वेद, दो ऐसे कॉण होते हैं, जिनका यदि योग फल करें, तो हम यह 90 डिगरी के बराबर आ रहा है, तो देखें इसके लिए क्या सुत्र था, एक था साइन 90 माइनस थीटा बराबर कॉस थीटा, ठीक ना, यहाँ ग्लास 10 की बुक में यहाँ थीटा के स्थान पर ए लिखा हुआ है, ठीक ना, फिर कॉस 90 माइनस थीटा बराबर साइन थीटा, ठीक ना, यह साइन है, साइन थीटा है, फिर 10 90 माइनस थीटा बराबर कॉट थीटा, अब देखें इसका, अब जिसे यह होगा 10, अब कॉट का देखेंगे, तो कॉट के क्या होता Cot 90-Theta बराबर 10 Theta ओर sec 90- theta बराबर cossh1 THeta, तो cossh5 Theta क्या हьютाएगा? Aussig 90-theta बराबर this sec theta ठीक ना तो ये हमने पढ़ा अर फिर हमने पढ़ा था साइन कॉस्ट एंच है उत्तिकोड मितियन उपात का सुन 30, 45, 60 और 90 डिगरी पर इनके मान ग्यात किये थे हम लोग ठीक ना तो हम इसका मान भी ग्यात कर लेते हैं यही पर ठीक ना यह बार रिवीजन कर लेते हैं तो यहां लिख लेते हैं हम लोग ठीटा मतलब यह 0 डिगरी और 30 डिगरी 0, 30, 45, 60 और 90 डिगरी ठीक ना और किसके लिए सबसे पहले साइन के लिए तो साइन ठीटा लिख लेते हैं तो साइन ठीटा के लिए निकालेंगे तो साइन जीरो डिगरी पर मान जीरो ही प्राप्त होता है ठीक ना यहां 0 हो गया यह 0 डिगरी और साइन 30 का मान 1 बटे 2, 45 का मान 1 बटे करनी 2 और 60 का मान करनी 3 बटे 2 और 90 पर यह 1 हो जाता है ठीक ना अब फिर कॉस का ज्यांत होगा कॉस का देखी क्या होता है तो कॉस का जस्ट साइन का उल्टा चलता है जैसे यहां 0 से 1 तक गया है तो हम यहां पर 1 यहां लिखेंगे तो देखें 1 लिख लेते हैं यहां 1 लिखेंगे फिर इसको यहां लिखेंगे करनी 3 बटे 2 और 1 बटे करनी 2 यहां लिखेंगे एक बटे 2 यहां लिखेंगे और यह सुनने है तो सुनने हो गया इस प्रकार sin a cost का पता चल गया, 10 का देखी क्या होता है, तो 10 के लिए लिख लेते हैं, देखे 10 0 पर 0 होता है, फिर इस पर 1 बटे कर्णी 3, फिर यहाँ 1, यहाँ कर्णी 3 और यह अपरिभासित, है ना, non-define होता है, फिर इसके बाद देखे हमने min sin a cost 10 का मान ग्यात तर लिय 0 से लेकर 90 degree पर, अब हम sin का वित्करम मतलब कौसे का ग्यात करेंगे, कौसेक, सेक और 10 का ग्यात करेंगे, तो देखें, इसके लिए याद नहीं करना होता है, यदि आपको यह उपर वाले याद हैं, तो यह अपने आप याद हो जाएंगे, देखें, इसमें क्या होता है, 0 degree पर 0 का उल्टा करेंगे हम लोग, ठीक ना, तो 0 का उल्टा वित्करम मतलब 1 बटे 0, ठीक ना, कौसेक, साइन का वित्करम, तो 1 0 degree आया है, 0 मान आया है, तो कौसेक क्या करेंगे, 1 बटे 0 करेंगे, तो 1 बटे 0 देखें, आपरिभासित होता है, ठीक ना, तो हम यहाँ प अब देखे, कॉस का वित्करम सेख है, तो एक का उल्टा एक ही होगा, फिर कर्णी तीन बटे दो का, 2 बटे करनी 3 1 बटे करनी 2 का करनी 2 1 बटे 2 का 2 और 0 का 1 बटे 0 मतलब आपरिभासित तो यह आपरिभासित अब देखे 0 का 1 बटे 0 मतलब यह आपरिभासित यह देखे कौट है यह कौट 10 का तो हो गया 0 का वितकरब करेंगे एक बटे 0 मतलब आपरिभासित एक बटे करणी 3 का वितकर्म करेंगे तो करणी 3 प्राप्त 1 का करणी 3 का देखें यह बटे 1 होता है तो एक बटे करणी 3 प्राप्त हो जाएगा और यह देखें infinite है मतलब एक बटे infinite बराबर 0 भाई एक बटे 0 का infinite आ रहा है तो एक बटे infinite का 0 आएगा इसलिए हम यहाँ पर 0 रख देंगे तो देखें यह class 10 का हमने इतना पढ़ा था अब हम इसके आगे class 11 में तिकोन मित्ती फलन के अंतरगत पढ़ना सुरू करेंगे तो देखें आप इसके बाद क्या topic है तो इसके अंतरगत पहले हम कोनो के बारे में देखेंगे कि कोन किस प्रकार का इसकी आधारना है क्या होती है तो देखेंगे concept of angle तो देखें हम यहां देखेंगे कोणों की अउधाना है ना? कोण या कोणों की अउधाना तो देखें कोण अगर हम यहां पर यह कार्थी तल बनाया है यह X अच्छ है यह यक्ष ठीक न? यह यक्ष डैस यह वाई अक्ष यह वाई डैस ठीक न? यदि यक्ष अक्ष को हम इसकी प्रारंभिक बिंदु माना जाए है ना प्रारंभिक रेखा है और यहां से अगर हम घड़ी के सुई की विपरित दिशा में हम कोड बढ़ाएं तेकि यह इस प्रका जाएं ठीक न? सुई इस प्रकार घुंती है और हम विपरित दिशा में ले रहे हैं ठीक न? तो हमको क्या प्राप्थ होगा? यह जो हमको यह ठीटा प्राप्थ होगा ठीटा मतलब किसी कोण को दिखाने के लिए ठीटा लगाते हैं आप यक्ष लिखिए कोई दिक्कत नह हैं तो हमें यहां धनात्मक कौन प्राप्थ होता है थी नधनात्मक कौन इसको बहुत हैं पॉजिटिव एंगिल प्राप्थ होगा और हम क्या किये हैं हम लिख रहे हैं घड़ी की सुई के या घड़ी के सुई के सुई के विपरित दिशा में या तो आप इसको सिंपल बहुत सकते हैं घड़ी के विपरित दिशा में देखें विपरित दिशा ये इस प्रकार होती है इसको बोलते हैं एंटी क्लॉक वाइज क्लॉक वाइज मतलब घड़ी के उल्टा में और इसको हिंदी में वामा वर्थ बोलते हैं वामा वर्थ ठीक ना तो अगर हम घड़ी के उल्टा दिशा में मतलब एंटी क्लॉक वाइज डारेक्स में जाएंगे तो हमको जो कोण मिलेगा वो प्लस में आएगा है न तो इसको प्लस थीटा भी बोड़ सकते हैं ठीक न अगर इसी का विपरित देखें उल्टा क्या होता है यदि हम यहाँ पर देखें यह यक्स अक्स बना लिया यह बना लिया यक्स अक्स और यह यक्स यह यक्स अगर हम घड़ी के सुई की दिशा में अगर चले ठीक न देखें यह लिया जैसे इसको हम न प्रारंभिक मान रहे हैं ठीक न यह प्रारंभिक रेखा है यह यह प्रारंभिक बिंदू है कह सकता है यहाँ से हम कोण बनाना शुरू कर रहे हैं ठीक न से एक टू अधार लाइन लेते हैं। वहां से हिए कोण उपर या नीचे बनाते हैं। तो जब इस प्रकार जा रहे हैं तो घरी की विप्री दिसा उपर जाएंगे। उसी की दिशा में इस प्रकार जाएंगे तो इसको बोलते हैं हम लोग जो हमको प्राप्थ होगा उसको रिणात्मक कोण बोलते हैं जिसका मतलब होता है निगेटिव एंगेल रिणात्मक कोण हमको प्राप्थ होगा और इसको बोलते हैं देखे गड़ी के गड़ी की दिशा में ठी न? आप चाहें तो गड़ी के सुई की दिशा में लिख सकते हैं गड़ी की दिशा में इसको बोलते हैं Clockwise Clockwise Direction Direction या Clockwise से ही समय मा जाएगा और यह होता है, देखें, इस परकार दिशा होती है Clockwise Direction में तो इसको बहुते हैं दक्षिना वर्द, ठीक ना, तो ये इस प्रकार धनात्मक और रिनात्मक कोण हमको प्राप्त होता है, अब देखें इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे कि अब हमने कोण के बारे में देख लिया, अब कोण नापा किस में जाता है, कोण की इकाई क्या होत ही है, तो वो हम देखते हैं अब अब लिखते हैं, देखिये, कोणों का मापन, कोणों का मापन, ठीक ना, मेजरमेंट प अप अफ एंगिल, यह हुआ, मेजरमेंट आफ एंगिल, तो इसके लिए देखें, दो एक आई है, एक होता है, दिग्री, और एक होता है रेडियन इनी तुनों में कोणों को नाम हो जाता है तो पहले हम इसमें डिग्री देख लेते हैं क्या होता है देखें डिग्री क्या बोलते हैं डिग्री तो देखें अगर जैसे एक ब्रित है यहां एक बिंदू ले लिया एक कुछ तरीजा ले लिया और एक हमें यहां ब्रित हींच रहें देखें यह ब्रित हींच लिया अब देखें अगर हम इसको इस पूरे ब्रित को तीन सो साथ बरावर भागों में बाट दें थे न जैसे यह बाटा ऐसे थे न ऐसे पुरा तीन सो साथ बरावर भागों बाटें तो इन में से एक जो भाग है यह थे न एक भाग जो है उसको एक डिगरी बोलते हैं थे न तो यह हो गया एक डिगरी एक डिगरी क्या है न एक पूरा ब्रित का तीन सो साथ मा भाग है न एक पूरी परिक्रमा का एक भाग एक डिगरी कहलाता है तो यह एक डिगरी क्या हो गया पूर्ल परिक्रमा का एक बटें तीन सो साथ मा भाग हो गया थेक न तो इदे कीए इस पकार एक डिगरी को हम लोग दिखाते अब देखे इसके बाद इसी पकार जैसे यह पूरा एक पूरी परिक्रमा हम कर ले हैं तो देखे केंद्र पर पूरा तीन सो साथ अंस का कोण बनता है थी न तो यह हो गया एक पूर्ल परिक्रमा बराबर तीन सो साथ डिगरी बनता है इसमें से एक भाग जैसे बताया तो वन डिगरी बराबर एक बट्टे साथमा भाग पूरी परिक्रमा का ठीक न अब देखे एक डिगरी तो हो गया या डिगरी भी समझ में आ गया अब देखे अगर बहुत बड़ा ब्रित होता है है ना मालिया बहुत बड़ा ब्रित है तो उसका अगर एक डिगरी की बात करें तो देखे एक डिगरी ही सोयम में ही अपने आप में बहुत बड़ा हो जाएगा ठीक ना तो अगर मालिया देखे एक डिगरी ये मालिया एक यह रहा है ना बहुत बड़ा ब्रित होता विल होता तो एक डिग्रि इतना हो गया तो एक डिग्री को भी अगर हम साथ बराबर भागों में बाते तो इस प्रकार जो हमको ये साथ भागों मिलेगा ये देखे ये छोटे छोटा जो पूरे साथ भाग बटेगा तो वो एक भाग एक मिनट कहलाएगा तो देखे एक मिनट बराबर एक डिग्री बराबर साथ मिनट इसको पहले भासाम लिख लेते हैं एक डिग्री बराबर साथ मिनट ठीक ना यहां तो इसको आप ऐसे लिख सकते हैं वन डिग्री देखे डिग्री को इस प्रकार दिखाते हैं और यह 60 मिनट मिनट के एक लाइन ही इसते हैं उपर तो यह संबंद आया ठीक ना एक पून परिक्रमा पर 360 हर्स का कून बनता है यह भी समय में आया ठीक ना तो इस प्रकार देखे एक डिग्री को भी हम 60 बराबर मिनटों में बदर सकते हैं अब देखे अगर इसका आगे भी बात करें तो यह जो एक अग मिनट हमको जो प्राप्त हुआ है अगर उसको हम फिर 60 बराबर भागों बाटें तो इस प्रकार एक मिनट एक मिनट बराबर देखे 60 सेकंड प्राप्त होता है 60 सेकंड ठीक ना पहले एक मिनट लिख लेते हैं एक मिनट बराबर 60 सेकंड ठीक ना जो घड़ी वाला कंसेप्ट है वही वाला ही लगेगा आपको मगर थोड़ा सा سंभने भर के लिए हम बता रहे हैं थोड़ा साइ अलग है और घड़ी का कंसेप्ट अलग है मगर जहां से देखे देखे मिनट और सेकंड की बात करें तो लगब उसी की जैसा ही है तो एक मिनट देखे एक मिनट को ऐसे लिखेंगे बराबर यह हो गया 60 सेकेंड तो यह हो जगा double dash लग जाता है तो इस प्रकार देखे हमको कुछ संबंध प्राप्थ हुआ है ठीना जो आगे हमको काम आएगा तो देखे यह डिगरी के बारे में हो गया डिगरी मेजरेमेंट इस प्रकार किया जाता है और इसकी यह relation होता है सम्में अब हम इसके radian के बारे में देखते हैं यही लिखते हैं देखे radian तो देखे radian क्या होता है अगर एक ब्रित हीचे हम देखे एक ब्रित है जिसकी एक इकाई तरीज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज् यह चाप है इसको देखिए रेडियस बोलते हैं इसको आर्क बोलते हैं इस एक इकाई चाप द्वारा केंद पर अंतरित कोण जो होगा देखिए जो कोण है उसी को वन रेडियन बूलेंगे एक रेडियन कहलाता है ठीना तो यह एक रेडियन हुआ तो एक रेडियन को हम इस पकार उपर सी से भी परदर्शित करते हैं ठीना यह रेडियन हो गया तो एक रेडियन में देखिए क्या जाएगा इसका परिभासा हम लिख लेते हैं एक इकाई त्रिज्या वाले बृत्त के केंद्र पर एक इकाई चाप वाले एक इकाई चाप द्वारा द्वारा बृत के केंद्र पर द्वारा अंतरित कोड अंतरित कोड एक रेडियन कहलाता है ठीना तो यह हो गया परिभासा हो गया इसे हम एक इस पकार परदर्शित करते हैं देखें यह तो हो गया रेडियन के बारे में यह हो गया डिगरी और यह हो गया रेडियन अब हम लोग डिगरी और रेडियन की बीच में क्या संबंध है उसे अब हम लोग देखेंगे अब हम लोग degree और radiant के बीच में संबंद देखेंगे तो देखें अभी जो पढ़ा हमने यह एक बृत है यह इकाई त्रिज्या का एक इकाई त्रिज्या का एक बृत ही चा और इस पर हमने एक इकाई चाप लिया था यह चाप लिया था एक इकाई चाप की लंबाई ठीक इना एक इकाई चाप लिया था तो इसके द्वारा जो केंद्र पर बना था कोण उसको वन रेडियन बूले थे ठीक ना तो देखेंगे यदि जब एक इकाई चाप की लंबाई चाप की लंबाई तो केंद्र पर अंत्रित कोण कितना यह हो गया ठीक ना हम इसका डबल कर लेते हैं ज ले लिया इसको यहां पर केंद पर कितना बन जाएगा यह इक इकाई चाप पर केंद पर अंत्रीट कोड ओट देर रेडियन हें तो दो इकाई चाप पर दो रेडियन बने सनल ऐसे दो एकाई कि चाप की लंबाई मैं तरह यह तो किनद्ण बने। दो रेडियन बनेगा केंद्र पर केंद्र पर दो रेडियन का कोन बनेगा यदि मैं इसी चाप के लमबाई बढ़ाते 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 पूरा बृत की बराबर कर दूँ थे ना चाप के लमबाई बढ़ाते बढ़ाते कितना है मैं यहां से चला था यहां तक आ सकता हूं तो लिखेंगे एक पून परिक्रमा पर चाप की लंबाई पहले देख लें कितनी होगी चाप की लंबाई कितनी हो जाएगी चाप की लंबाई तो देखें यह चाप पुरा यहां से यहां तक यह चाप जो लंबाई होगी क्या होगा वो ब्रित की परिधी की बराबर होगा ठीना तो लिखेंगे ब्रित की परिधी ब्रित की परिधी की बराबर यह चाप हो पाएगा तो ब्रित की परिधी का formula क्या होता है 2 pi r होता है यहाँ r कमान एक इकाई लिये हैं हम लोग ठीक ना ती हो जाएगा 2 pi गुड़े 1 मतलब 2 pi तो इसका मतलब देखे एक पूरी परिख्मा 1 इकाई 2 इकाई इसनी प्रकार 2 pi इकाई ठीक ना एक इकाई 2 इकाई इस प्रकार पूरा चक्कर मारेगा तो हम कितना घुनेंगे ब्रित की परिधी के बराबर 2 pi r 2 pi r में r 1 है तो 2 pi मतलब यहाँ से यहाँ तक की कुल दूरी 2 pi हो गया तो लिखेंगे 2 pi इकाई अगर चाप की लंबाई हो चाप की लंबाई अगर हो तो ब्रित केंदर पर अंत्रित कौन कितना हो जाएगा तो एक पर एक है दो पर दो है तो 2 pi कितना लिखेंगे 2 pi radian ठीक ना तो 2 pi इकाई चाप की लंबाई अगर होता तो केंदर पर पुरा 2π मतलब पूरा इतना बड़ा मतलब पूरे बृत के द्वारा केंद पर तूर कोण कितना हो गया 2π अब देखिए अगर हम मालूम है अभी हमने डिग्री पढ़ा था एक पूल परिक्रमा एक पूल परिक्रमा पर हमको 180 degree प्राप्थ होता है ठीक ना और ये भी एक पूर्ण परिक्रमा है तो इस प्रकार हमको क्या relation मिला कि 2 pi radian बराबर sorry 360 होता है तो ये हो गया 2 pi radian बराबर 360 degree हो गया तो इस प्रकार हमें radian और degree की बीच में ये relation प्राप्थ हुआ है अब देखिए इसके पहले एक चीज़ और point हम लिख लेते हैं तेखिए यहां तक तो relation संबंध हो गया अब देखिए अगर हम इसका कोण अगर अलग-अलग मान गयाद करें देखिए इसके पहले यहां 2 से भाग अगर हम दे घ्र师 के लिए थीज प्रकार प्राइटी से रेडियं बराबर कि तो य को स Combine-अलग तो तो pi by 3 radian बटे 3 कर रहे हैं हम तो यह कितना हो जाएगा कटेगा तो 60 degree हो जाएगा ठीना, 3 से भाग दे रहे हैं दोनों पक्चों में 3 से भाग दे लिजे तो देखें, 3 से भाग देने पर कितना जाएगा यह 60 degree ही तो आएगा तो 60 degree को pi by 3 बोलते है रेडियन में अब फिर यहां पर पाइवाइफ फोर कर लेते हैं तो पाइवाइफ फोर रेडियन मतब कितना हुजाएगा 180 बटे 4 से भाग दे लेंगे तो 4 एकम 4, 4.16, 4.5, 20 मतलब पैतालीस डिगरी को पाइवाइफ फोर बोलेंगे फिर अगर हम 6 से भाग दे लें यहाँ पर तो यह देखे कितना है गा 180 बटे 6 6 तरीक 18 मतलब यह 30 डिगरी को हम बोलते हैं पाई बाई 6 ठीक ना यह हो गया 90 60 60 30 45 अब देखे 90 हो गया 45 हो गया 30 60 हो गया अब इसका आगे 180 पर तो देखे यह ही ठीक ना पाई बराबर 180 डिगरी होता ही है और 2 पाई बराबर 360 होता ही है अब हम यहाँ पर लिख लेते हैं 3 पाई बाई 2 करके देखे क्या आता है इसका मतलब पाई में 3 बटे 2 से गुड़ा कर रहे हैं तो यहाँ भी हम 180 में 3 बटे 2 से गुड़ा कर देंगे तो दो एक कम दूनावाट हारा मतलब 270 डिग्री को हम 3 पाई बाई 2 कहेंगे ठीक ना ये तो हो गया अब देखे एक फॉर्मला बनता है देखे अगर यहाँ पर देखे ये तो हो गया अब इसी बात देखे यहाँ पर अगर माल यार यहाँ पर हमने एक इकाई तरिज्जा के लिया था है ना तरिज्जा एक इकाई थी चाप भी एक इकाई था शुरू में ठीक ना जैसे यहाँ पर हम कर लेते हैं यहाँ पर इसी को करेक्शन कर लेते हैं देखे यह एक इकाई चाप था तो यहाँ पर केंदर पर एक रेडियन बन रहा था जरूरी नहीं कि कोई भी त्रिज्या आपको मिले जिसके एक इकाई त्रिज्या हो तो हम यहाँ पकल लेते हैं कि माल लिया आर इकाई त्रिज्या हो और यहाँ पर एल इकाई चाप हो मतलब चाप की लंबाई एल हो त्रिज्यार आज एकाई का हो तो इसके द्वारा केंद पर अंत्रीत कोड़ दिखे क्या बनेगा थेटा बराबर ल बाई आज ठीना तो ये एक रिलेशन होता है अब देखे इस वाले में कभी भी हम थेटा का मान जो प्राप्थ होगा हमें वो हमेशा रिडियन में प्राप्थ होता है ठीना इसको ध्यार रखिएगा इस पर हम कभी भी L का मान और R का मान जब भी रखेंगे एक इकाई होने चाहिए है ना सेम यूनिट होना चाहिए ठीना एक ही इकाई जैसे होना चाहिए अगर सेंटीमीटर में है इस थीटा का मान अगर रखने की बारी हो कभी इसमें तो अगर हमको इसमें थीटा डिग्री में दिया हो तो हम सबसे पहले इसको रेडियन में बतलेंगे फिर इसमें हम थीटा का मान रखेंगे ठीक ना तो ये हो गया डिग्री या और रेडियन की भी संबंध भी हो गया, formula भी derive देख लिया, अब इसके आगे आगे topic देखते हैं, देखें अब हम radian और वास्थविक संख्या में संबंध देखेंगे, तो देखेंगे, एक हम यहां बृत हीच लेते हैं, यह एक इकाई का, ठीक न, एक इकाई का तरिज्जा है, एक इकाई हो गया, यहां लिख देते हैं, ठीक न, अब हम यहां पर देखें, एक टेप लगाते हैं, एक टेप, जो टेप नापने के काम आता है, टेप लगा लें, यहां फीता लगा लें, यहां पर देखें, इसको ऐसे लगा लेते हैं, खड़ा-खड़ा, ऐसे लिख लिख लिया, टेप है simple, यहां measuring tape ले सकते हैं, यहां पर 0 ले लिया, और इसमें जैसे संख्या रेखा पर numbering करते हैं, तो यहां पर लिखते हैं, देखे 1, 2, 3 इस प्रकार, इसी प्रकार यह minus 1 भी लिख सकते हैं, minus 2 और यह minus 3, ठीक ना, जब हम इस फिता को यहां पर ऐसे मिलाएं, इसे fold कर करते चलें, तो यह वाला one यहां जाएगा, तो अगर हम यहां से इसको यहां तक हीचे, तो केंद पर one radian का कोण प्राप्त होगा, ठीक ना, one radian का कोण प्राप्त होगा, इसी पकार जब हम इसको यहां पर ऐसे सटाएंगे, तो यहां से जो यह कोण, यह देखे, यह हो गय एक इकाई, एक इकाई चाप हो गया, ठीना, अगर यहां मिलाया, तो यहां से यहां तक का एक इकाई चाप हो गया, ठीना, एल बराबर वन इकाई, जब इसको यहां से इसे मिलाया, तो यहां से यहां तक दो इकाई हो गया, ठीना, दो इकाई हो गया, दो इकाई चाप की लं वास्तिविक संख्या, एक के संगत, एक रेडियन, ठीना, एक रेडियन मिल रहा है, मिल रहा है, इसी पकार, वास्तिविक संख्या, दो के संगत, दो के संगत, दो रेडियन मिलेगा, दो रेडियन, प्राप्त होगा, या मिल रहा है, या प्राप्त होगा, तो इसी पकार हम सकते हैं, यन वास्तिविक संख्या, के संगत, एक रेडियन, प्राप्त होगा, ठीना, तो इस प्रकार, हम एक, इसको इस संख्या, जो वास्तिविक संख्या, प्राप्त हो रही है, वो, और radian को हम एक ही मान सकते हैं तो इस प्रकार हम कह सकते हैं इस प्रकार हम वास्त्विक संख्या और radian को एक ही मान सकते हैं तो इस प्रकार ये radian आप वास्त्aktि संख्या में यही संबंद होता है जितना आप यहाँ पर मिलाएंगे उतने ही radian पये दिरपनंत्रित को हैगा तो इस प्रकार ये radian आप वास्त्विक संख्या में संबंद स्थापी देखा हमने अब देखें हम प्रश्णावली 3.1 देखेंगे